हमारी हिस्ट्री ऑफ कश्मीर की जो सीरीज़ है उसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ तक हम कर चुके थे शंकर वर्मन की हम हिस्ट्री पढ़ चुके थे, क्योंकि Utpala dynasty का जो हमारा पिछला लेक्चर था एपिसोड फोर, तो यहाँ तक शायद हम इसको ख़त्म कर चुके हैं। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ब्राह्मण एंड गुप्ता डायनेस्टी, ये इंपॉर्टेंट है दोनों बीच में। एक ब्राह्मण डायनेस्टी बहुत छोटी सी आएगी और उस पर गुप्ता डायनेस्टी जो है वो एस्टेब्लिश की जाएगी। ये एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भारत में, जो मेनलैंड इंडिया में जो गुप्ता डायनेस्टी थी, ये वो वाली गुप्ता डायनेस्टी नहीं है, ये कश्मीर की एक डिफरेंट गुप्ता डायनेस्टी थी। तो प्लीज़ इनको मिक्स मत कीजिएगा, क्योंकि वो जो गुप्ता डायनेस्टी थी वो हो चुकी है, ये काफ़ी बाद की बात है उसके। तो इसके बाद शंकर वर्मन के बाद जिसने ये जंगे वंगे स्टार्ट कर दी, वार्स को वापस से प्रमोट किया, बहुत ज़्यादा उसने लड़ाइयाँ लड़ी, टैक्सेस बढ़ा दिए, उसकी वजह से जो कश्मीरी इकॉनमी थी वो एकदम बोलते हैं ना घुटनों पे आ गई थी। तो काफ़ी ज़्यादा टैक्सेस थे लोगों पे, बेगार ली जा रही थी, तो लोग दुखी थे। उसके बाद क्या होता है कि एक ब्राह्मण जो था, एक ब्राह्मण उसको वहाँ का कश्मीर का राजा बना दिया जाता है। तो ब्राह्मण डायनेस्टी उसके नाम से स्टार्ट हो जाती है। तो ब्राह्मण है तो उसके नाम से जो डायनेस्टी होगी वो ब्राह्मण डायनेस्टी होगी। ये दस साल तक ही चलती है। जो ब्राह्मण था उसका एक कोर्ट हुआ करता, दरबार। दरबार में कुछ दरबारी होते हैं, उन्हीं दरबारियों में से एक जो थे पर्वगुप्त जिनका नाम था, वो पर्वगुप्त जो हैं वो उन ब्राह्मण डायनेस्टी को रिप्लेस करके आ, कू होती है, कू मीन्स के तख्ता पलट करके, तख्ता पलट करके पर्वगुप्त जो है वो वहाँ के राजा बन जाते हैं और एक गुप्त डायनेस्टी जो है उसको गुप्ता डायनेस्टी को स्टार्ट करते हैं कश्मीर में 1949 में। गुप्ता डायनेस्टी जो है पर्वगुप्त ब्राह्मण राजा का वध करके, उसको मार करके कू करते हैं और अपनी एक डायनेस्टी एस्टेब्लिश करते हैं। उसके तुरंत बाद हमारे पास जो मेन राजा आएगा पर्वगुप्त के son and the successor, successor जो थे, मतलब उनके जो बाद आते हैं क्षेमगुप्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट राजा हुए हैं। इनसे एक आगे कहानी आके जुड़ेगी तो याद रखिएगा। क्षेमगुप्त जो थे, क्षेमगुप्त का विवाह हुआ था दिड्डा के साथ। तो डिड्डा एक बहुत फेमस क्वीन रही है कश्मीर की, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है कश्मीर के इतिहास में, बहुत इंपॉर्टेंट है इसको समझना और जानना। और जो डिड्डा थी उसके लिए दो चीज़ें कही जाती हैं कि वो एक पोत, आई मीन की पोती थी, वो पोती भी नहीं बोल सकते यार, डोगरी में बोले तो दोती थी, दोतरी थी, मीन्स कि उसकी जो मदर थी वो काबुल के राजा की बेटी थी और उसके जो फादर थे वो पुंछ के राजा थे। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे देखो आगरा लिखा है तो नेक्स्ट स्टेज में आपको grand daughter of Bhimdeva Shahi ruler of Kabul, तो यहाँ पे लिखा है शाही रूलर ऑफ पुंछ। तो कुल मिला के थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, बट मैं ये बोलता हूँ कि शायद उसकी मदरली साइड जो थी वो काबुल से थी और फादर जो थे वो पुंछ के राजा थे। तो क्षेम गुप्ता का क्या कंट्रीब्यूशन है? He built Akshem Gaureshwar and Bhim Keshav temples. तो ये जो दोनों भीम केशव और के, क्षेम गौरेश्वर टेम्पल है, ये मुझे इनकी कोई पिक्चर्स ऑनलाइन नहीं मिली तो मैं शेयर नहीं कर पा रहा हूँ। तो अगर मिलती तो मैं डेफिनेटली शेयर, अगर आपके पास किसी के पास होगी तो प्लीज़ लिंक शेयर कीजिएगा ताकि बाकी बच्चे भी देख लें। इन्होंने ये दो टेम्पल इंपॉर्टेंट बनाए थे कश्मीर के अंदर। तो <clears throat> अब इसमें एक इंपॉर्टेंट स्टोरी आपको बता देता हूँ कि क्षेमगुप्त जो थे उनका विवाह, क्षेमगुप्त का विवाह होता है डिड्डा के साथ। डिड्डा क्या है? राजकुमारी है, पुंछ के राजा की बेटी है। तो काफ़ी खूबसूरत बताई जाती हैं, बहुत सुंदर बताई जाती हैं, थोड़ा लंगड़ाती थी, लेकिन उसके लिए भी अगर आप कलहन का डिस्क्रिप्शन पढ़ोगे तो you will realise कि उसने बहुत ज़्यादा इसको ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया, इनकी ब्यूटी को बड़े डिटेल में उन्होंने एक्सप्लेन किया कि किस तरह से उनकी जो चाल थी उसके ऊपर एक कमेंट्री की हुई कि वो चलती थी तो बहुत सारे जो लोग थे जो उनको देखते थे तो मीन उनका मतलब they would get attracted towards Didda. तो she was very beautiful. तो क्षेमगुप्त उनसे प्यार करते करते इतना ज़्यादा उनके प्यार में खो गए कि वो पूरी तरह से समर्पित हो गए डिड्डा को। तो डिड्डा को समर्पित होने के बाद ऐसा हो गया कि वो डिड्डा के प्यार में इस तरह से डूब गए कि अपनी एडमिनिस्ट्रेशन से उनका मन ही उठ गया। तो मजाक मजाक में जो राजा की प्रजा थी या जो दरबारी थे वो क्षेमगुप्त को क्षेमगुप्त कहने के बजाय डिड्डा क्षेम कहते थे कि ये डिड्डा का क्षेम है। So Didda charmed the king so much so that she became the de facto ruler and people called him Kshem as Didda Kshem. तो यही कहानी मैंने आपको बताई कि उतना ज़्यादा चार्म कर लिया था उन्होंने राजा को कि राजा को भी उनके नाम के बाद उनका नाम है दिद्दा का क्षेम। तो उनकी ब्यूटी के बारे में डिस्क्रिप्शन जो है वो आगे मैंने आपको बता दिया कि कल ने काफ़ी अच्छे से बताई है। वो हमारे सिलेबस का इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है, बट बता सकता हूँ कि she is very beautiful, she was very beautiful. तो रेन ऑफ डिड्डा में आगे बढ़ते हैं। Because the queen was actual ruler, the coins carried her name too. The king was known with the moniker Didda Kshem. In the coins he is prefixed with D D I D, which stands for queen. तो Kshem Gupta's union with Didda brought Kashmir under the rule of Lohara dynasty, which continued to rule Kashmir as well as its original hometown. Sorry, there is a mistake, to the times of Kalhan and later. यार कुल मिला के ऐसे ये बोलना चाहता है कि डिड्डा जो थी उसका नियरनेस, उसकी जो राजा के ऊपर जो मतलब उसका मतलब कंट्रोल था ओवरऑल, उसकी वजह से जो उस समय के जो सिक्के बनते थे उन पे भी डिड्डा क्षेम ही लिखा जाता था। तो एक तरह से ये मजाक भी था, जनता में उसको उड़ाया जाता है डिड्डा क्षेम बोल के, लेकिन डी डी जो है वर्ड यूज़ किया जाता है क्षेम के आगे डी क्षेम, तो डी क्षेम मीन्स दिद्दा क्षेम, जो कॉइन्स पे वर्ड यूज़ किया जाता था, लेकिन जनरली पब्लिक उसको दिद्दा क्षेम बोलती थी। तो because ऐसा है कि अब देखो राजा जो है अगर वही अपने रूल और एडमिनिस्ट्रेशन में इफेक्टिव नहीं है तो ऑब्वियसली जो रानी थी, डिड्डा थी, जो उसकी साइड से जो फैमिली थी तो वही रूल करेगी इनडायरेक्टली, क्योंकि वो भी तो एक रॉयल फैमिली से आती थी ना। तो अगर वो रॉयल फैमिली से आती थी तो उसकी फैमिली के मेंबर्स के जो थे वो बड़े एक्सपीरियंस थे इसमें। तो इस तरह से through Didda Lohar dynasty Kashmir को रूल करेगी क्षेमगुप्त के बाद, गुप्ता डायनेस्टी के ख़त्म होने के बाद लोहार डायनेस्टी वहाँ पे रूल करती है। तो उसके बारे में हम काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे लोहार डायनेस्टी के बारे में, बट अभी तक हम डिड्डा के बारे में ही और इसकी ट्रेजिक स्टोरीज़ के बारे में जानते हैं।
क्षेम की मृत्यु के बाद, मतलब जब क्षेम गुप्त जो थे उनकी मृत्यु हो जाती है, तो because, uh, Didda was not only charming the king but she was actually in love with the king. Kshemagupta के साथ उनको बहुत ज़्यादा प्रेम था। तो डिड्डा थॉट कि because of my husband is dead, तो मुझे नहीं लगता कि दुनिया में मुझे ज़िंदा रहना चाहिए, तो I should commit सती, तो मैं भी मर जाती हूँ उनके साथ। लेकिन उनका जो बेटा था अभिमन्यु द्वितीय टू, जो बेटा काफ़ी छोटा था, तो जो दरबार के उनके कुछ अच्छे दरबारी थे जो उनके कॉन्फिडेंशियल थे, तो उन्होंने उनको समझाया मैंडरिन्स ने कि यार आप प्लीज़ सती मत कमिट कीजिएगा, क्योंकि आपके बेटे का फ्यूचर नहीं रहेगा, या तो आपके बेटे का मर्डर कर लिया जाएगा या इसको उठा के बाहर फेंक दिया जाएगा, तो कोई ना कोई दरबारी जो है ये गद्दी पे विराजमान हो जाएगा, तो प्लीज़ आप अपने बेटे के लिए एटलीस्ट, अम, सती कमिट ना करें। तो ये देख करके डिड्डा ने अपने बेटे के ना पुत्र मोह में, बेटे के प्यार में आकर के उसने she decided कि अब वो सती कमिट नहीं करेगी। तो she became the queen regent. मतलब क्वीन रिजेंट होती है कि जब राजा बहुत छोटा होता है, राजकुमार अभिमन्यु वाज वेरी यंग, तो रानी जो थी वो उसके बिहाफ पे रूल करेगी। तो धीरे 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 अब यहाँ पे एक वो Game of thrones आपने देखी होगी मूवी, उस वेब सीरीज थी, तो यहाँ पे Game of throne start हो जाती है। जितने भी दरबारी हैं सबको वो कश्मीर की उस गद्दी पे बैठना है, और डिड्डा जो है वो अब यहाँ पे अड़ गई है कि नहीं अब अपने बेटे को मैं बचा के रहूँगी और उसके को राजा बना के रहूँगी, because he is the legitimate ruler, heir to the king. So एक तरह की आपस में जो इंटरनल स्क्वैबल्स होती हैं, अ-, अंदर के जो झगड़े होते हैं, वो यहाँ पे शुरू हो चुके हैं। तो Game of Thrones had just begun in Kashmir, बहुत पुरानी बात है। तो ऐसा है कि <clears throat> Didda ने किया कैसे, वो क्या किया करती थी यार, अ, असेस कर लेती थी। She was very sharp, बड़ी तेज़ थी दिमाग से, ऐसा नहीं कि सिर्फ शक्ल सुंदर थी। तो ब्यूटी विद ब्रेन की जो कहानी है, तो डिड्डा के लिए कहते थे beauty with brain, beauty with brain. तो उसके पास सब कुछ था, ब्रेन भी था और ब्यूटी भी थी। She use to जज पीपल कि कौन उसके अगेंस्ट है, कौन उसके लिए थ्रेट हो सकता है। तो धीरे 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 वो एलिमिनेट करती जा रही थी। जो थोड़ा सा थ्रेट पोज करता था तो उसको वो म-, मरवा दिया करती थी। तो उसके मरवाने के भी बड़े इंटरेस्टिंग तरीके हैं। She use to charm these ministers, she was not even hesitant to give physical favours to the ministers, ताकि वो उसके कैंप में, उसके पाले में, अ, आ जाएं और उसका जो रास्ता है राज करने का वो, अ, सफल हो जाए। बट उन्हीं मिनिस्टर्स को जिनको उन्होंने फिजिकल फेवर्स दिए होते थे, she, she used to kill them ultimately through poisoning by different means. उसमें मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, but she was very sharp, बहुत तेज़ तरार लेडी थी। उसने काफ़ी तेज़ी से अपना कंट्रोल जो है, अथॉरिटी जो है वो असर्ट कर ली पूरी की पूरी जो उसकी, अ, वो थी, अ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर थी। तो आगे बढ़ते हैं। Folklore about her beauty and brain, इसके ऊपर जो कहानियाँ हैं, जातक स्टोरियाँ हैं, लोगों के जो विचार हैं वो कहते हैं how she used her charming powers to control the ministers and then eliminating them at the right time. तो उनको चार्म करती थी और फिर सही टाइम पे उनको रास्ते से बाहर करती थी। टुंगा, आ, तुंगा मीन्स, अ, ये यंग खास हर्ड्समैन था जो उसके मायके की साइड से था, तो इस पे, अ, वो बहुत ज़्यादा ट्रस्ट किया करती थी तुंगा पे। तो उसने उसको प्राइम मिनिस्टर और सेनापति दोनों ही बना दिया था, अ, डिड्डा ने, अ, अपने डायरेक्ट रूल के अंडर। तो संग्राम राजा जो थे वो उसके भाई थे डिड्डा के, क्योंकि अभिमन्यु की शायद मृत्यु हो जाती है, उसको मार दिया जाता है, तो उसके बाद संग्राम राजा जो थे, her brother son was appointed as a yuvraj. तो उनका जो भाई था, उनका बेटा जो संग्राम राजा था, उसको युवराज वो अपने जीते जी क्या कर देती हैं, नॉमिनेट कर देती हैं। और बोलते हैं कि 50 साल तक she survived this Game of Thrones for 50 years and finally died in 1003 A D. Finally died in 100 A D में उनकी मृत्यु हो जाती है। Before her death She made sure that crown goes to Sangram Raja, a member of her family, thus established Lohara dynasty. ये पहले क्षत्रिय राजपूत राजा थे कश्मीर में रूल करने वाले। लोहार डायनेस्टी जो है वो अब आप समझ ही गए होंगे किस तरह से पुंछ के जो लोहार, लोहारिन डायनेस्टी थी वो कश्मीर में आती है अपनी बेटी के थ्रू, क्योंकि क्षेमगुप्त की मृत्यु हो जाती है, डिड्डा अल्टीमेट, अ, कंट्रोल में आ जाती है और उसके बेटे की मृत्यु के बाद, अभिमन्यु टू की मृत्यु के बाद, अ, वो अपने भतीजे को, अपने भाई के बेटे को वहाँ का राजा युवराज नियुक्त करके जाती है। तो इस तरह से स्टार्ट हो जाती है क्या वहाँ पे लोहार डायनेस्टी। तो डिड्डा के लिए ये शब्द कहे जाते हैं कि उसने हर एक यत्न प्रयत्न, साम दान दंड भेद, हर चीज़ को इस्तेमाल किया था पॉलिटिक्स में अपने आप को एस्टेब्लिश करने के लिए, अपनी अथॉरिटी को एस्टेब्लिश करने के लिए। तो बहुत पावरफुल वुमन कही जा सकती है। इससे पहले आप देख ही चुके हैं एक और पावर जय देवी नाम की जो लेडी थी उसने कश्मीर को रूल किया, बट डिड्डा वाज मतलब एक लेवल अप थी उनसे, क्योंकि उसके पास कुछ नहीं था, लेकिन स्टिल उसने अपनी अथॉरिटी असर्ट की। और 50 साल तक राज करना कोई मजाक नहीं है, बहुत बड़ी बात थी। <clears throat> अब ये इंपॉर्टेंट है कुछ डिड्डा का जो रीन थी ना उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें और क्या होती है, सिर्फ राज नहीं पढ़ना ना, उसके आसपास जो कल्चरल डेवलपमेंट थी उसके बारे में भी जानना है। अभिनव गुप्ता नाम के एक बहुत बड़े फिलोसोफर और स्कॉलर रहे हैं कश्मीर में, वो इसी टाइम पे डिड्डा के टाइम पे ही कश्मीर में हुआ करते थे। अब अभिनव गुप्ता के बारे में जान लेते हैं थोड़ा साइड से, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभिनव गुप्ता एक शैव फिलोसोफर थे जिन्होंने तंत्रलोक नाम का एक ट्रिस्टी लिखी है जो कश्मीरी शैविज्म है उसके ऊपर, तो बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है इनकी ये treatise. Abhinav Gupta was born in a Kashmiri Brahmin family of scholars and mystics and studied all the schools of philosophy and art of his time under the guidance of as many as 15 teachers and gurus. 15 गुरुओं के अंडर उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट फिलोसफी आर्ट्स उनको स्टडी किया था। तो उनकी फैमिली में भी बेसिकली ब्राह्मण फैमिली से तो मिस्टिक्स थे उनकी फैमिली में, बड़े टॉप क्लास ब्राह्मण्स थे पढ़े हुए, तो उनकी फैमिली से आते, तो obviously he was a learned person Abhinav Gupta. In his long life he completed 35 works. तो 35 मॉन्यूमेंटल वर्क्स हैं इनके, सबके बारे में यहाँ नहीं बता सकता क्योंकि इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो बता सकता हूँ तंत्रलोक है। तंत्रलोक जिसको कहा जाता है कि एक एनसाइक्लोपीडिया है जो कश्मीरी शैविज्म है उसकी जो फाउंडेशन है। तो जैसे कहा जाता है कि It shows the practical aspects of Kaul and Trik known today as the Kashmiri version of Shaivism. तो ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि कश्मीरी शैविज्म, अ, जो फिलॉसफी है अभिनव गुप्ता की समवट डिफरेंट फ्रॉम जो बाकी रेस्ट ऑफ द शैविज्म है। तो ये बड़ा अच्छे से उन्होंने एक्सप्लेन किया। Another one of his very important contributions was in the field of philosophy of aesthetics with his famous Abhinav Bharati commentary, Abhinav Bharati commentary on the Natya Shastra of Bharat Muni. Natya Shastra जो है भरत मुनि ने लिखा था, जो नृत्य के ऊपर लिखा जाता है, नाट्य के ऊपर लिखा जाता है। भरत मुनि के उस नाट्य शास्त्र के ऊपर उन्होंने अपनी कमेंट्री लिखी हुई है पूरी की पूरी, इसको अभिनव भारती के नाम से जाना जाता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट थे, इसलिए मैंने तंत्रलोक और अभिनव भारती का नाम यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो आप समझ ही सकते हो कि किस तरह का, अ, अ, इनका इंटेलेक्चुअल लेवल होगा कि इतना बड़ा बड़ा इन्होंने काम किया था। तो चलो कुछ ऑडियो विजुअल में बोलते हैं ना, सिर्फ बोरिंग नहीं होना चाहिए, तो मैं एक स्टैंप उठा के लाया हूँ, एक कॉइन उठा के लाया हूँ, सॉरी आपके लिए। Queen Didda जो थी वुमेन मोनार्क ऑफ कश्मीर, उसका ये इमेज है, ये इमेज Queen Didda की बनाई गई है। तो उसके ज़माने के जो सिक्के थे ये उनको डिपेक्ट करता है कि भाई इस टाइम पे इसने रूल किया था। आते हैं फर्स्ट लोहार डायनेस्टी। संग्राम राजा जो थे, अब आपको पता चल ही गया होगा कि संग्राम राजा कौन थे, डिड्डा के भाई का बेटा, तो सन ऑफ उदयराज। उदयराज जो थे वो ब्रदर थे डिड्डा के। The period covered by Sangram Raja's reign witnessed great upheaval in the political conditions of northern India under the impact of invasions of Mahmud of Ghazni. जो महमूद ऑफ गजनी था, जिन्होंने सोमनाथ के मंदिर को लूटा था, वो अब उसका यहाँ पे क्या होता है, अराइवल होता है। तो ऑब्वियसली एक बाहर से लुटेरा जब आपके दरवाजे पे दस्तक देगा तो जो भी मोनार्क होगा, राजा होगा, वो उसके मन में एक, अ, डर तो होगा कि अगर हमारे यहाँ पे आ गया तो क्या होगा। जिस तरह से हूनास का इन्वेजन होता था तो इंडियन जो राजा थे वो परेशान होते थे कि उनको किस तरह से टैकल किया जाएगा। और जब खलजीज इंडिया में रूल कर रहे थे तो दे, दे फेयर्ड, अ, चंगेज़ खान और उसके जो, अ, मंगोल्स, उसके जो डिसेंडेंट थे, तो वो डरते थे उनसे। तो इसी तरह से यहाँ पे भी एक फेयर था महमूद ऑफ गजनी का कि आकर के क्या करेगा, क्योंकि कहानियाँ तो काफ़ी दूर तक ट्रैवल कर रही थी कि किस तरह से वो मतलब लोगों को मार रहा है, जंग, गाँव के गाँव जला रहा है, मंदिरों को लूट रहा है। तो एक फेयर था, अ, कश्मीर में भी इस चीज़ का। तो Kashmir troops under the command of Tunga supported Shahi Trilok, Trilochanpal in 1013 AD। ये जो शाही डायनेस्टी थी जलंधर में रूल करती थी, पंजाब में शाही डायनेस्टी रूल किया करती थी। इनके बारे में हम काफ़ी पीछे से पढ़ते आ रहे हैं। अगर आप पिछले प्रीवियस वीडियोस भी देखोगे तो आपको पता चल जाएगा शाही डायनेस्टी के बारे में मैंने डिटेल में बड़ी बार मेंशन भी किया और डिस्कशन भी की है। तो टुंगा जो था आपको पता ही होगा, वो खासी डायनेस्ट, खासा, अ, ट्राइब का था और डिड्डा के मायके वाली साइड से आता था, तो उसने उसको प्राइम मिनिस्टर और सेनापति बनाया था। तो टुंगा वाज एन एक्सपर्ट, अ, उसको बोल सकते हैं कि एक तरह का एक्सपर्ट वो था, वो सेना, अ, अ, प्रमुख था, सोल्जर था यार, काफ़ी पावरफुल और बड़ा दिलेर किस्म का बंदा था। उसके ऊपर मैं डिटेल में यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, बट इतना जान लो कि बहुत दिलेर था, बहुत पावरफुल बंदा था। और, अ, उसने क्या किया था, शाही त्रिलोचन पाल जो राजा थे उसको हेल्प किया था, सपोर्ट किया था गजनी की जो फौजें हैं उसको डिफीट करने के लिए। लेकिन फाइनली, अ, त्रिलोचन पाल जो शाही डायनेस्टी के थे उनको हार का सामना करना पड़ा। और त्रिलोचन पाल के जो पिता थे शाही डायनेस्टी के आनंद पाल, उन्होंने भी काफ़ी देर तक, अ, अ, ये ऑन स्लॉट जो था गजनी से इनका लुटेरों का, इसको, अ, वो किया था, फेस किया था। बट फाइनली After facing the defeat वो कश्मीर आ जाते हैं। तो Trilochan Pal's father Shahi dynasty Anand Pal of Peshawar flees to Kashmir after facing defeat at the hands of Ghazni and signs a peace treaty with him. His father Jaipal and had also earlier struggled to keep Ghaznavids uh, from crossing the Indus. तो ये एक इनकी पूरी की पूरी फैमिली का ही चला रहा था ना, त्रिलोचन पाल से ऊपर उनके जो फादर अनंत पाल हैं और उनके ऊपर जो हैं जयपाल हैं, लगे हुए थे महमूद ऑफ गजनी और गजनी से आने वाले लुटेरों से लड़ने के लिए, लेकिन तीन जनरेशन के बाद भी वो उनको कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे, बहुत बड़ा चैलेंज था इनके लिए। तो Thus, three generations of Shahis were involved in this struggle during the time of Anandpal. People from these regions start seeking refuge, sorry गलत है, refuge होना चाहिए, refuge in Kashmir and Kashmir closely starts guarding its passes. तो ऐसा हुआ कि जब ऑब्वियसली शाही डायनेस्टी के तीन लोग आपस में, तीन जनरेशन्स लड़ती आ रही, तो कश्मीर के जो रूलर्स थे उन्होंने भी अपने जो पासेस थे, क्योंकि कश्मीर में घुसने के कुछ रास्ते हैं, तो उन पासेस को, एंट्री गेट पॉइंट्स को उन्होंने अच्छे से मैनेज और कंट्रोल करना स्टार्ट कर लिया ताकि वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेजन को रोका जा सके, तो उस पर चेक रखा जा सके। ड्यूरिंग दस सौ पंद्रह टू दस सौ इक्कीस Mahmud tried to attack Kashmir but fails. तो यहाँ पे महमूद ने ट्राई किया था लेकिन वो फेल हो गया, क्योंकि यहाँ पे तुंगा भी था और उसके साथ के जो शाही डायनेस्टी के राजा थे उनका भी थोड़ा बहुत मॉरल सपोर्ट था, और लेकिन कश्मीर के जो राजा थे ये संग्राम राजा, तो उनके अंडर काफ़ी पावरफुली इन्होंने लोहार डायनेस्टी ने इनको टैकल किया और महमूद ऑफ गजनवी जो है वो कश्मीर में आकर के घुटने टेक देता है। वो बंदा जिसने कितनी बार हिंदुस्तान को लूटा, वो कश्मीर में आके फेल हो जाता है and he moves back. Tunga and his son are murdered after his return to Kashmir by Sangram Raja. Sangram Raja को शायद कुछ डाउट होता है तुंगा की लॉयल्टी के ऊपर और फाइनली उसका मर्डर करवा लिया जाता है, तुंगा को उसको मरवा लिया जाता है। Bhujan, a Brahmin lord of Kamaraj region, tries to kill the king who is protected by Tantres. Tantre नाम का एक ग्रुप है, एक जाति है जो राजा को प्रोटेक्ट किया करती थी। भुजन नाम का ब्राह्मण उनको मारने की कोशिश करता है राजा को। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि तांत्रे आज भी हमारी जे एंड के में कैटेगरी और एक सरनेम से जाने जाते हैं, तो ये उसी तांत्रे जो एथनिसिटी या जाति बोल सकता हूँ उसका पार्ट है। Predominance of Darads, a chief named Arjuna, Diviras clerks and Damras. तो ये इन तीन कम्युनिटीज़ की जो थी वो प्रिडोमिनेंस थी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर। We also find the mention of one of the Damra Hel Chakra, a possible reference to a family that came to be later known as Chaks. तो ये दामरा हेल चक्र जो थे, माना जा सकता है कि जो बाद में चाक बने ये इसी फैमिली से कहीं रिलेटेड हो सकते हैं। तो दरड्स आज भी हैं आपको पता है, और दामराज के बारे में बता दिया कि इस तरह से आपका एक लिंक बनता है। तांत्रिक आज भी हैं, तो ये जानना आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट था।
लोथिक मठ जो है और तिलोत्तमा मठ जो कश्मीर में संग्राम राजा ने बनाए थे। लोथिक मठ और तिलोत्तमा मठ, याद रखिएगा, इंग्लिश में थोड़ा उसको लोथिका मठा या मैथा नहीं पढ़ना, और इनका हिंदी में नाम है लोथिका मठ और तिलोत्तमा मठ, ये कश्मीर में संग्राम राजा ने बनाए थे। क्षेमराज जो है पिपिल ऑफ अभिनव गुप्ता, यानी कि शिष्य हैं अभिनव गुप्ता के, रोट शिवसूत्र वृत्ति, शिव सूत्रप विमर्शिनी, प्रत्यबीज न हृदयाज स्पंद संदोहा स्पंद निर्णय। तो ये उन्होंने कुछ जो क्षेमराज हैं उन्होंने कुछ उनका लिटरेरी जो वर्क है उसके बारे में मैंने लिखा हुआ है। इतना याद रखिएगा, क्षेमराज जो हैं वो एक राजा भी हुए क्षेमगुप्त, और एक क्षेमराज हैं ये कि अभिनव गुप्ता के एक वो रहे हैं, शिष्य रहे हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है कश्मीर की क्षेमराज। इनके जो ये मोनूमेंटल वर्क हैं लिटरेचर के फील्ड में, इनके बारे में ये आप नाम रख लो याद तो अच्छी बात है, नहीं तो चलेगा, इतना ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं है इसमें। <clears throat> अनंत अगले राजा आते हैं, the son of Sangram Raja married Suryamati the daughter of king of Jalandhar. तो जैसे ही अनंत का विवाह जो है सूर्यमती से होता है कि जो क्या है मतलब शाही डायनेस्टी है ना जलंधर वाली, तो उसकी बेटी है। तो अब फिर यही हुआ कि अनंत को बड़ा ज़्यादा प्यार हो जाता है अपनी बीवी के साथ, सूर्यमती के साथ, और सूर्यमती भी अपने पति से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। तो इस चक्कर में फिर वही हो गया जो पहले होता आ रहा है कि यार जब भी आप पूरी तरह से फैमिली को कमिटमेंट देने शुरू कर जाओगे, life is all about balancing your professional and personal commitments. अगर आप एक को दूसरे पे ज़्यादा प्रेफरेंस दोगे या उसको प्रिडोमिनेट कर लोगे अपनी लाइफ में, तो ऑब्वियसली दूसरा कहीं ना कहीं सफ़र कर जाता है। तो आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, आप लोग भी एक प्रोफेशनल लाइफ में एंटर करने के लिए तैयारी कर रहे हो या पर्सनल लाइफ किसी की होगी, तो प्लीज़ यार दोनों को बैलेंस करना हमारे लिए बहुत ज़रूरत है। I know it's very difficult, मेरे लिए बड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन नहीं तो फिर यही होगा जो इन लोगों के साथ हो रहा है। तो या तो फिर पूरी फैमिली हो गई तो या फिर पूरे राजा हो गए। तो अनंत के साथ क्या होता है कि वो अपनी वाइफ से बड़ा ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन अनंत को ना टॉन्ट बड़े मारते हैं लोग कि भाई तू बीवी का गुलाम है, जोरू का गुलाम है, इस तरह के टॉन्ट जो जनरली आज भी हमारी सोसाइटी में मारे जाते हैं। यदि आप अपनी पत्नी से बड़ा ज़्यादा प्रेम करते हैं या उसकी बात सुनते हैं, उसे सलाह करते हैं, तो आपका मजाक उड़ाया जाता है। तो इस तरह से यार अनंत की मृत्यु हो जाती है और उसकी वाइफ जो है, मृत्यु नहीं होती है सॉरी, अनंत जो है सुसाइड कमिट कर लेता है, क्योंकि वो बैलेंस नहीं कर पा रहा ना, वो मैनेज नहीं कर पा रहा अपना किंगडम और वाइफ, तो कन्फ्यूज़ है दोनों के बीच में। तो उसके सुसाइड के बाद जो उसकी पत्नी है वो भी सुसाइड कर लेती है, सूर्यमती भी सुसाइड कर लेती है इस दुख में कि मेरे पति को मेरी वजह से लोगों ने ताने मार मार के क्या कर दिया, इस हद पे लाके खड़ा किया कि जहां पे उसने मृत्यु को गले लगा लिया। <clears throat> तो हर्ष के सॉरी सॉरी अनंत के बाद हर्ष, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल में आप समझना। Harsha is very important to know. Harsha the first demon of medieval Kashmir. तो मिडीवल कश्मीर का ये पहला राक्षस या दैत्य या दानव कहा जा सकता है। क्यों? क्योंकि इसकी हरकतें ही वैसी दैत्यों और दानवों वाली थी। अब पढ़ते हैं क्या इसने ऐसा किया था।
Harsha introduced into the country more elaborate fashions of dress and ornaments, perhaps an indication of Mohammedan influence, and made his courtiers imitate his own taste of extravagance in personal attire. यानी फैशनेबल बंदा था, ऐसा माना जाता है इसकी अटायर बड़ी डिफरेंट थी, क्योंकि हिंदू जो फिलोसफी है, जो आउटलुक है, उसमें मोक्ष अभिलाषी बनाया जाता है इंसान को। तो शायद वो जो हिंदू किंग्स थे वो उतने एक्स्ट्रावेगेंट नहीं थे, लेकिन ही वॉज वेरी एक्स्ट्रावेगेंट, क्योंकि जो इस्लामिक फिलोसफी है वो बड़ी वर्ल्ड को लेकर के पॉजिटिव है, पॉजिटिविस्ट है कि हाँ जी ये दुनिया अच्छी है, भगवान ने हमारे एंजॉयमेंट के लिए बनाई है। तो तो एक आउटलुक होता है उस टाइम के राजाओं का था कि वो इस वर्ल्ड को लेकर बड़े पॉजिटिव होते हैं, लेकिन हिंदू जो थोड़े से पैसिमिस्टिक होते हैं इस वर्ल्ड को लेकर because of our philosophy. But Hindu पे बड़ी सारी सेक्ट्स हैं, मैं कंट्रोवर्सी में नहीं जाना चाहता, एक जनरल आपको वो दे रहा हूँ, तो प्लीज़ इसमें कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश भी मत करना। तो इस वजह से ये माना जा सकता है कि वो बड़ा इलेबोरेट था अपने फैशन को लेकर, तो हो सकता है कि उसके ऊपर एक मोहम्मडन इन्फ्लुएंस हो, कि मुस्लिम जो थे उनका एक इन्फ्लुएंस उसके ऊपर हो सकता। हाँ, तो एक और चीज़ उसके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट मानी जाती है जो ये बताती है कि शायद उसके ऊपर इस्लामिक इन्फ्लुएंस होगा या मुस्लिम फिलोसफी का इन्फ्लुएंस होगा, because he started desecrating temples, मंदिरों को तोड़ना शुरू किया इस हर्षा ने, और बहुत सारे मंदिरों का जो लूट लिया, उनका जो धन था लूट लिया। देखो अब यहाँ पे एक चीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, हमारे सो कॉल्ड हिस्टोरियंस जो बड़े ग्रेट हिस्टोरियंस रहे हैं इंडिया में, वो ये सिखाते हैं कि महमूद ऑफ गजनी भी मंदिर लूटा था और जो चोला राजा थे, राजा राजा या राजेंद्र, वो भी मंदिर लूटते थे, तो भाई दोनों बराबर है। ऐसा नहीं है। उसी तरह से हमारी यही हिस्टोरियन हमें ये सिखाते हैं कि जो हमारे Lalitaditya Muktapida थे वो भी मंदिर लूटते थे, हर्ष भी लूटेगा, और आने वाले टाइम में जो हम पढ़ेंगे फर्दर डायनेस्टी, शामिर डायनेस्टी में कुछ राजा हैं मंदिर लूटने तोड़ने, तो भाई ये एक ही प्लेटफॉर्म पे आते हैं, ऐसा नहीं है। इन चीज़ों को उनकी डिटेल्स में समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैंने आपको ललितादित्य के टाइम पे बहुत डिटेल में बताया था कि वो लूटता नहीं था, उसने लोन लिया था। लेकिन Harsha although is a Hindu king, but ये लूट रहा है, मंदिरों को तोड़ रहा है, ट्रेजर्स को निकाल निकाल के अपने उसमें यूज़, पर्सनल यूज़ में ला रहा है। तो ऐसा माना जाता है कि he was the first person जिसने मुस्लिम जो सिपाही थे उनको कैप्टन्स अपॉइंट किया था। तो देख सो पढ़ सकते हो, ruthless spoilage of sacred shrines under Harsha for financial considerations और even some other considerations, temple treasures were ransacked, Muslim captains employed for the first time under him. तो पहली बार किसी गैर हिंदू को, मतलब अभी तक तो मुस्लिम्स का ज़्यादातर यहाँ पे कोई आया ही नहीं ना, एक ही मुस्लिम अभी तक कश्मीर में आया, तो अब थोड़ा थोड़ा इनका इंटरेक्शन बढ़ रहा है सेंट्रल एशिया से जो लोग आ रहे हैं, तो पहली बार उन्होंने एक मुस्लिम को क्या अपॉइंट किया, अपनी सेनापति, शायद कोई मेजर जनरल रैंक पे कुछ रखा होगा कुछ। तो Harsha was accused of incest, तो ऐसा माना जाता है कि वो यूज्ड, उसके ऊपर एक्यूजेशन था। तो disastrous expeditions in Rajapuri and किशन गंगा वैली। तो हुआ क्या कि यार एक तो बंदे ने काम ऐसे करना शुरू कर लिया कांड, तो फिर उसने दो तीन एक्सपेडिशंस लगा ली राजापुरी और किशन गंगा में चला गया फौज लेके, तो वहाँ पे बड़ी अच्छी खासी मार पड़ी उसको। अच्छी खासी मार खाने का जब वापस आता है कश्मीर में तो उस साल इतनी ज़्यादा बारिश होती है, इतनी ज़्यादा फ्लडिंग होती है। और अब फ्लडिंग और बारिश में ऑब्वियसली एक राजा अनपॉपुलर, ऊपर से मौसम ख़राब, जनता तकलीफ में, तो रिबेलियन तो होना ही है ना। तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है रिबेलियन के लिए, एक तो भाई राजा थोड़ा अनपॉपुलर होना चाहिए, जनता में ग्रीवियंसेस होनी चाहिए और थोड़ा लीडरशिप होनी चाहिए जो उसको रिप्लेस कर सके या जनता की एनर्जी को चैनलाइज कर सके। तो तीनों चीज़ें वहाँ पे प्रेजेंट हो गई। तो हर्षा के खिलाफ रिबेलियन हो गया। तो दामराज अंडर उकल एंड सुसुला, दामराज ने, हम ये पीछे पड़ा दामराज, उकल एंड सुसुला नाम के दो भाई थे, who were brothers and distantly related to Queen Didda, जो Queen Didda के दूर पार के कोई भाई माने जाते हैं, उन्होंने रिबेलियन कर लिया हर्षा के खिलाफ। क्यों? देख ही रहे हो ना यार, मंदिरों को तोड़ना, मंदिरों को लूटना और आ, ये जो डिजास्टर्स एक्सपीडिशन थी जिसकी वजह से काफ़ी लोग मरते हैं ना, जंग में जा रहे हो तो इतने सारे सिपाही मरवा दिए राजा की एक ईगो ने, और ऊपर से जब देश में बाढ़ आई, डिजास्टर्स फ्लड आए, तो राजा कंट्रोल में नहीं है, तो उसके खिलाफ रिबेलियन हो जाता है हर्षा के खिलाफ। तो ऐसा कश्मीर माना जाता है कि because he was desecrating the temples, he was looting their wealth, ransacking all the deities, तो वो प्रकोप था, भगवान का प्रकोप था, इस वजह से ऐसा फ्लड वहाँ पे आया था कश्मीर के अंदर, ऐसा उन लोगों का मानना था वहाँ के थे। तो Kalhana's father Chamnaka was a faithful adherent of Harsha. तो कलहन के जो पिताजी थे ना यार, वो इसके दरबार के दरबारी थे हर्षा के। तो उकल अगले राजा होते हैं, son of Harsha, related to Queen Didda, thus established second Lohar dynasty. तो सेकंड लोहार डायनेस्टी जो है वो उकल जो है वो एस्टेब्लिश करते हैं, वो Queen Didda के डिस्टेंट रिलेशन में आते हैं, सन ऑफ हर्षा है। तो अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, छोटा सा राजा है उकल, इसके बारे में बताना क्यों ज़रूरी था आपके लिए? इसलिए ज़रूरी था क्योंकि उकल जो थे वो बहुत ज़्यादा अपने टाइम से आगे की सोच रहे थे। लुक, ऐसा राजा जो उस टाइम पे, मतलब किसी ने क्राइम किया तो बाजू काट दो, टांगे काट दो, हाथ काट दो, गर्दन काट दो, यही हुआ करता है जस्टिस जुडिशियल सिस्टम। लेकिन इन्होंने क्रिमिनल जुडिशियल सिस्टम को पूरी तरह से रिफॉर्म कर दिया। भाई जो क्राइम करता है ना उसको जेल में लेके जाओ और फिर उसे काम करवाओ। क्या काम कराओ? पुल बना लो, नहरें खुदवा लो, इस तरीके की। यार अगर बंदे ने कुछ काम किया तो उसको मार के क्या फ़ायदा? अब उसने सोसाइटी में कुछ प्रॉब्लम रुकुस क्रिएट किया तो एक काम करो, इस बंदे से सोसाइटी में कुछ कंस्ट्रक्टिव करवा लो। तो ये रिफॉर्मेशन ऑफ जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो आज की डेट में हमने मॉडर्न वेस्टर्न हम कंसेप्ट मानते हैं, तो भाई ये देख लो कि हमारे देश में उकल ने ये कितनी देर पहले, आज से हज़ार साल पहले ये सब कर लिया था। तो ही completely reverse the policies of his father. तो जितने मंदिर उसने लूटे थे, तोड़े थे, उन सब में उसने अपनी मूर्तियों को एस्टेब्लिश किया, मंदिरों का जीर्णोद्धार किया और उनकी जो वेल्थ थी उनको वापस उनको लौटने की कोशिश की। और बड़े सारे मंदिर उसने वापस से बनाए भी। तो बड़ा छोटा सा उसका एक टेन्योर रहा है, लेकिन एक नेगेटिव उसके साथ ये भी था, बड़ा शॉर्ट टेम्पर्ड था। उसको इसके लिए एक वर्ड यूज़ किया जाता है, मैं यहाँ यूज़ नहीं करूँगा वो वर्ड उकल के लिए, लेकिन थोड़ा शॉर्ट टेम्पर्ड था, लेकिन overall his reign was good. वो अपने समय से थोड़े आगे की सोचने वाला एक लिबरल टाइप का राजा नहीं होता, वो था। तो उनके बाद आते हैं जय सिम्हा, ग्यारह सौ अट्ठाईस से लेके फिफ्टी फोर तक, कम से कम तीस, सॉरी हाँ करीब करीब अट्ठाईस तीस साल का इनका वो टेन्योर रहा है। Jaisimha was the son and successor of Susula. Kalhana employs more than two hundred two thousand verses. अपने काम का जो उसका कल्हना जो लिखा है ना राजतरंगिणी, उसमें से 25% वर्सेस जो हैं जो सिर्फ जयसिम्हा के ऊपर ही हैं। तो ये मान के चलो कि कल्हना जो था वो इनका क्या था, समकालीन, यानी कि इन्हीं के टाइम का, जयसिम्हा के समय पे कल्हन जिंदा हुआ करता था। This is the time and Kalhana was there, और वो सब कुछ लिख रहा था। तो बड़े अच्छे से इसने डिटेल में कल जयसिम्हा के बारे में माइन्यूट डिटेल्स भी उसके रूल के बारे में लिखी हुई हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए उतना ही बताऊंगा जितना आपके लिए important. Jaisimha's first 17 years of reign spent struggling against feudal barons. तो डामराज, जो बहुत सारे डामर्स मीन्स के जो उसके फ्यूडल लॉर्ड्स थे, जो छोटे छोटे थे ना गवर्नर्स टाइप के, उनके खिलाफ उनको कंट्रोल में करने में ही इसका काफ़ी समय बीत गया। तो उसको एम्बेरस करने के लिए ये लोग क्या करते थे कि यार अपने आप को राजा बना लेते थे और राजा बना करके खुद पे सिर पे एक डाल देते थे क्राउन। तो इस तरह से लोहार डायनेस्टी, सेकंड लोहार डायनेस्टी थी, उसको थोड़ा स्टेबलाइज करने के लिए राजा को अपना पूरा उसको एम्पायर को कंट्रोल में लाने की काफ़ी स्ट्रगल, मशक्कत करनी, जंगें करनी पड़ी, हराना पड़ा इन लैंड लॉर्ड्स को जो भी थे ये फ्यूडल लॉर्ड्स, और फाइनली वो कंट्रोल में आ गया। तो Jaisimha manage to hold on these using the intrigues. Mention of Brahmin warriors like Almakara, Alamkara नाम के ब्राह्मण वॉरियर्स का भी इसमें मेंशन आता है, कल्हन डिस्क्राइब करता है। तो there is a dispute, ये याद रखिएगा डिस्प्यूट क्या है। Kalhana closes his account with 1149 AD, but on the authority of John Raja, who on the authority of John Raja who continued the work uh, of Kalhana, uh, Jaisimha ruled till uh, I mean simple है कि यार कल्हन बोलता है कि जय जो जयसिम्हा थे यहाँ पे उनका रूल खत्म होता है, लेकिन जोन राजा जिन्होंने राजतरंगिनी का नेक्स्ट पार्ट लिखा है वो कहते हैं कि नहीं 1154 तक इनका रूल था। तो इसके ऊपर थोड़ा सा वो है डिस्प्यूट है। और ये ज़रूर माना जाता है कि तुर्कशाज को इन्होंने मारा था जयसिम्हा ने। तुर्कशाज कौन है? टर्क्स, जो तुर्की से आने वाले लुटेरे थे, उनके लिए वर्ड यूज किया था तुर्क तुर्कशाज, तो उनका इन्होंने वध किया था। कल्हना, अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल्हन के बारे में आ रहा है, राजतरंगिनी के बारे में आ रहा है, तो आपको पता ही है हमारा प्राइमरी सोर्स माना जाता है हिस्ट्री का कश्मीर में। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ और ऐड करता हूँ, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया। इंडिया में एक चीज़ कही जाती है, हमारा जितना भी इतिहास है ना, ये एक वर्बल कल्चर है कि यार बोला जाता था और सुना जाता था, लेकिन कश्मीर एक टोटली उल्टा है मतलब इंडिया का। यहाँ पे सारा का सारा इतिहास लिखा गया, वेल डॉक्यूमेंटेड है, हर चीज़ को डिफाइन किया गया। तो आप देख रहे हो कि काफ़ी डिटेल में हमारी कश्मीर की हिस्ट्री जो है हमारे पास आज भी संजो के रखी गई है। ज़रूरत है इसको एक्सप्लोर करके पढ़ के हमें आगे वाले जनरेशन को बताने की। तो Kalhana wrote Rajatarangini during this reign, Manakha wrote Shrikant Charita, first Kashmiri word mentioned in Rajatarangini. तो कश्मीरी लैंग्वेज का पहला वर्ड राजतरंगिनी में यहाँ पे मेंशन होता है। तो ये नाम याद देखिए, मनखा रोट श्री श्रीकंठ चरिता, श्रीकंठ चरिता, सो श्रीकांत नहीं है, Shrikantha Charita. Kashmir got the temple of Rihal नहीं Rilhaneshwara, Rilhaneshwara Vihar at भालेरक प्रापा वट एवर जो भी नाम है। Restoration of some stupas, some viharas, mathas on the shore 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 of the rivers, town of Bhuttapura and Sinhapura ये भी एस्टेब्लिश किए गए थे इनके टाइम पे। तो ये सॉरी ये टेंपल आ गया यार, रेलहनेश्वरा जो टेंपल है आज की डेट में ऐसा दिखता है। रेलहनेश्वर टेंपल ऑब्वियसली ये रिकंस्ट्रक्टेड है, इसको वापस से बनाया गया, जिसका जीर्णोद्धार किया गया, तो ये वो टेंपल है रेलहनेश्वरा। तो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है हमारा एपिसोड। पूरी पूरी लोहारा डायनेस्टी हम फर्स्ट और सेकंड पार्ट पढ़ चुके हैं, बीच में छोटा सा एक गैप आएगा वो भी हमने देख लिया हर्षा का। और यहाँ से आगे हम पढ़ेंगे श्री जगदेव डायनेस्टी, और फिर उसके बाद जो नेक्स्ट सब्सिक्वेंट लेक्चर्स होंगे उसमें जो जैसे जैसे हिस्ट्री आगे बढ़ेगी, ऑब्वियसली इस चैप्टर को मैं ख़त्म करूँगा हिस्ट्री को, थोड़ा टाइम का मैं इसलिए नहीं बना पा रहा हूँ रेगुलरली वीडियो, बट कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी इसको खत्म करूँगा। आप प्लीज़ सब तक इन वीडियोज़ को रिवाइज करना, देखना, अपने नोट्स बनाते रहना। बहुत बहुत धन्यवाद।